नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका learn With Jyoti channel पे। आज हम questionanswer करने जा रहे हैं class6hindi vasant bhag 1 chapter 17 है, सांस सांस में बांस। जो भी बच्चे इस channel पे पहली बार आ रहे हैं तो channel को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। पहला क्वेश्चन है, बांस को बूढ़ा कब कहा जा सकता है और युवा बांस में कौन सी विशेषता होती है जो बूढ़े बांस में नहीं पाई जाती है? उत्तर, 3 साल और उससे अधिक उम्र वाले बांस को बूढ़ा कहा जाता है। बूढ़े बांस सख्त होते हैं और टूट भी जाते हैं। युवा बांस मुलायम होते हैं, उसे सामान बनाने के लिए किसी भी तरह मोड़ा जा सकता है। सेकंड क्वेश्चन, बांस से बनाई जाने वाली चीज़ों में सबसे आश्चर्यजनक चीज़ तुम्हें कौन सी लगी और क्यों? उत्तर, बांस से बनाई जाने वाली चीज़ों में सबसे आश्चर्यजनक मुझे जो चीज़ लगी वह है मछली पकड़ने वाला जाल, जकाई। ठीक है, इसका नाम क्या है जाल का? जकाई। इसकी बुनावट बहुत कठिन है, लेकिन इससे मछलियां जिस तरह फंसाई जाती है वो भी बहुत आश्चर्यजनक है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, बांस की बुनाई मानव के इतिहास में कब आरंभ हुई होगी? उत्तर, बांस की बुनाई मानव के इतिहास में तब आरंभ हुई होगी जब से इंसान ने हाथ से कलात्मक चीजें बनानी आरंभ की और जब मानव घूम घूम कर भोजन एकत्र किया करता था। भोजन के लिए उसे एक डलियानुमा वस्तु की जरूरत पड़ी होगी, तभी उसने बांस की बुनाई से डलिया बनाई होगी। बाद में वह कलात्मक वस्तुएं बनाने लगा होगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, बांस के विभिन्न उपयोगों से संबंधित जानकारी देश के किस भूभाग के संदर्भ में दी गई है? एटलस में देखो। उत्तर, बांस भारत के कई भागों में बहुतायत में होता है, यानी बहुत अधिक मात्रा में इसकी पैदावार होती है, ये पाया जाता है। मुख्यतः उत्तर पूर्वी 7 राज्यों में ये पाए जाते हैं बांस। जो राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा। नेक्स्ट है निबंध से आगे। पहला प्रश्न है, बांस के कई उपयोग इस पाठ में बताए गए हैं, लेकिन बांस के उपयोग का दायरा बहुत बड़ा है। नीचे दिए गए शब्दों की मदद से तुम इस दायरे को पहचान सकते हो। यानी यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों कि बांस से बहुत सारी चीजें बनाई जाती हैं और ये अलग-अलग फील्ड में होती हैं, जैसे, अ, संगीत हो गया, मच्छर, फर्नीचर, प्रकाशन, एक नया संदर्भ। देख लेते हैं क्या क्या है संगीत के क्षेत्र में क्या बनता है इससे। संगीत के जो क्षेत्र में है ती है बांस से संगीत के लिए बांसुरी एवं शहनाई बनाई जाती हैं। मच्छर यानी मच्छरों के लिए मच्छरदानी लगाने के लिए भी बांस की आवश्यकता होती है। फर्नीचर, फर्नीचर तो काफ़ी कुछ होता है बांस का, बांस से बने फर्नीचर बनाए जाते हैं। प्रकाशन में प्रकाशन के लिए बांस से कागज बनाया जाता है।
और फिफ्थ है एक नया संदर्भ, बांस से खिलौने, बर्तन, मकान, अचार भी बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, इस लेख में दैनिक उपयोग की चीज़ें बनाने के लिए बांस का उल्लेख प्राकृतिक संसाधन के रूप में हुआ है। नीचे दिए गए प्राकृतिक संसाधनों से दैनिक उपयोग की कौन-कौन सी चीज़ें बनाई जाती हैं। पहला जो है चमड़ा। चमड़े से जूता, बैग, पर्स, बेल्ट एवं बहुमूल्य वस्तुओं की कवर। सेकंड, घास के तिनके से क्या बनता है? चटाई, खिलौना, टोकरी इत्यादि। थर्ड है पेड़ की छाल से कागज, अगरबत्ती, वस्त्र इत्यादि। फोर्थ है गोबर। गोबर के गोबर से उपले, ठीक है, और घर की लिपाई पुताई और खाद भी बनता है। मिट्टी, मिट्टी के बर्तन, मकान, खिलौना, गुल्लक इत्यादि। और यहाँ पे लिखा गया है कि चमड़े को काटकर और घिस कर पर्स तथा थैले बनाए जा सकते हैं। हमें चमड़े को सही आकार में काटना तथा रंगना आना चाहिए। प्रश्न तीन देखिए बच्चों, जिन जगहों की सांस में बांस बसा है, अखबार और टेलीविज़न के जरिए उन जगहों की कैसी तस्वीर तुम्हारे मन में बनती है? उत्तर लिखेंगे, सांस में बांस होने का अर्थ है बांस पर पूरी तरह निर्भर होना। हम बांस उगने व चीज़ें बनाने वाली जगहों की तस्वीरें अखबार टेलीविज़न में देखते हैं। उनके इलाकों में चारों तरफ बांस के झुरमुट या झाड़ियाँ नजर आती हैं। लोग बांस के बने घरों में रहते हैं, बांस की बनी टोपियाँ पहनते हैं। उनके फर्नीचर, बर्तन, औजार और कुछ खाद्य पदार्थ भी बांस के बने होते हैं। बांस पर उनका जो व्यवसाय चलता है, बांस की बनी सामग्री वे बाजार में बेचते हैं, जैसे टोकरी, जाल, चटाई, खिलौने आदि। उनके घरों के आसपास बांस की खपच्चियाँ बिखा बिखरी दिखाई देती हैं। वे अधिकतर अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए बांस पर निर्भर रहते हैं।
chapter 17 का questionanswer यहाँ फिनिश होता है बच्चों। Thank you so much. अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then bye bye.